सागरपुर लूट में दिल्ली पुलिस के चार सिपाही समेत पांच गिरफ्तारचारों पुलिसकर्मियों के खिलाफ FIR दर्ज, विभागीय जांच के भी आदेश। नई दिल्ली सागरपुर थाना इलाके में बुधवार देर रात मोहन नगर इलाके में रहने वाले रजनीश के घर में हुई दस लाख चालीस हजार रुपये की लूट मामले को सुलझा लिया गया है। आरोप में पांच लोगों को पकड़ा गया है। इनमें चार आरोपी दिल्ली पुलिस के सिपाही हैं। इनसे लूटी गई रकम बरामद कर ली गई है। अपराध में शामिल की गई दो कारें भी जब्त की गई हैं। साउथ वेस्ट पुलिस अधिकारियों ने कहा, इन्हें बर्खास्त भी किया सकता है। दिल्ली के डीसीपी ने बताया कि गिरफ्तार आरोपियों में विजय शर्मा, दीपक यादव, मंजेश राणा, अंकित अंकित दिल्ली पुलिस से हैं। ये चारों सिपाही हैं। ये दिल्ली पुलिस में 2020 मनोज कसाना और रोहिणी का रहने वाला मनीष है। इनमें विजय, दीपक, मंजेश और में भर्ती हुए थे। पुलिस ने बताया कि यह गिरी गाज दस लाख चालीस हजार रुपये की चारों 2020 में दिल्ली पुलिस लूट का है मामला में अनुकपा के आधार पर भर्ती इनसे लूटी गई रकम बरामद हुए थे। साइबर क्राइम ब्रांच का बताते हुए छापा मारा था। फिर यहां बिटकॉइन और अन्य साइबर मामलों को लेकर धमकी देते हुए घर में लूट की वारदात को अंजाम दिया था। उस वक्त पीड़ित के घर में उनकी एक महिला दोस्त भी थी, जिनके सामने यह वारदात हुई। पुलिस ने बताया कि गिरफ्तार चार पुलिसकर्मियों में से दो ने वारदात में अपनी पर्सनल कार का इस्तेमाल किया था। इनके नंबरों की मदद से पुलिस इनके पास तक जा पहुंची। पुलिस ने इन सभी को वारदात के अगले दिन ही पकड़ लिया। पुलिस का कहना है कि यह भी पता लगा है कि आरोपी पुलिसकर्मियों ने रजनीश के घर में घुसकर उनके जानकार मनीष के पैसे लौटने की धमकी देते हुए घर में ये लूट की थी। तफ्तीश में ये भी पता लगा है कि गिरफ्तार आरोपी मनीष पहले रजनीश का एम्प्लॉय था। वह चारों पुलिस वालों में से एक विजय को जानता था। इसके बाद लूट की इस वारदात को अंजाम दिया गया। मार्ग थाने का है। इनके पांचवें साथी मनीष ने रेकी करने और अन्य काम में आरोपी पुलिस वालों की मदद की थी। पुलिस ने पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया है। हालांकि शुरुआत में आठ संदिग्धों के बारे में बताया गया था, जिन्होंने पीड़ित रजनीश के घर पहुंचकर अपने आप को कर ली गई है। अपराध में शामिल की गई दो कारें भी जब्त की गई हैं। चार पुलिसकर्मी डीएपी से और एक संसद मार्ग थाने का है और चारों दिल्ली पुलिस में अनुकंपा के आधार का कहना है कि इन्हें बर्खास्ती भी किया जा पर भर्ती हुए थे, मतलब इनके परिजनों में सकता है। इनमें से चार पुलिसकर्मी डीएपी कोई ना कोई यानी माता या पिता दिल्ली से और एक नई दिल्ली जिले के संसद पुलिस में थे, जिनकी जगह इन्हें नौकरी मिली थी। लेकिन ये चारों अब लूट के आरोप में गिरफ्तार किए गए हैं। पुलिस का कहना है कि गिरफ्तार चारों पुलिसकर्मियों के खिलाफ FIR दर्ज होने के साथ ही विभागीय जांच के भी आदेश दिए गए हैं। पुलिस अधिकारियों।